कि गुड इवनिंग आप सभी कोई को आप सभी कोई का स्वागत है हमारे यह रूटिप चैनल में आज हम लोग कोमोडिटी ट्रेंड अनालिसिस गोल्ड और सिल्वर का लेबल देखेंगे मंडे 21 सेप्टेंबर के लिए फ्राइडे की क्लोजिंग के बेसिस पर लेकिन उसके पहले आपको एक डिस्क्लेमर है कि आप जो भी करें आप अपने फैनेंसल अडवाइजर के सला से करें क्योंकि यह वीडियो एजुकेशनल परपस से बनाई जा रही है फ्राइडे की क्लोजिंग होई है गोल्ड की 51,764 पर तो उसके बेसिस पर लेबल जदी हमें मिलती है 51,800 के नियर बाउट तो यहां हम बाई के लिए देखेंगे हमारी पहली रेस्टेंस लेबल होगी 51,975 के लिए यहां मार्केट सस्टेन करती है और अपसेट जाती है तो नेक्स्ट लेबल होगी हमारी 52,175 के लिए यहां मार्केट सस्टेन करती है और अपसेट जाती है तो नेक्स्ट लेबल होगी हमारी 52,600 के लिए market डाउनसर जाती है और लेबल हमें जदी मिलती है 51,730 के नियर बाउट तो यहां हम सौट के लिए देखेंगे हमारी पहली support लेबल होगी 51,555 के लिए यहां market sustain करती है और डाउनसर जाती है तो next level होगी हमारी 51,350 के लिए यहां market sustain करती है और downside जाती है तो next level होगी हमारी 50,900 के लिए तो यह थी gold की level अब हम देखते हैं silver की क्या level आती है silver MIC की closing हुई थी 67,848 पर तो उसके basis पर label जदी हमें मिलती है 67,890 के near about तो यहां हम buy के लिए देखेंगे हमारी पहली resistance लेबल होगी 68,095 के लिए यहां market sustain करती है और upside जाती है तो next level होगी हमारी 68,325 के लिए यहां market sustain करती है और upside जाती है तो next level होगी हमारी 68,800 के लिए market downside जाती है और level हमें मिलती है 67,805 के near about तो यहां हम short के लिए देखेंगे हमारी पहली support level होगी 67,625 के लिए यहां market sustain करती है और downside जाती है तो next level होगी हमारी 67,375 के लिए यहां market sustain करती है और downside जाती है तो next support level होगी हमारी 66,875 के लिए तो यह थी gold और silver की level आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो please like करें subscribe करें हमारी channel को share करें जाज़ादा और press करें bell button ताकि आपको वीडियो की notification मिल सके okay thanks